स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी Redmi के फ़ोन पे यदि आपका वॉल्यूम बटन स्टक हो गया है या फिर दोस्तों आपका वॉल्यूम बटन काम नहीं करते तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पे मैं आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी क्या हो जाता है, हमारा वॉल्यूम बटन जो कि अंदर पे ही स्टक हो जाते हैं, ठीक है। यानी कि दोस्तों आप जो भी वॉल्यूम आप यहाँ पे इंक्रीज करना चाहते हैं, डिक्रीज करना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपका वॉल्यूम बटन स्टक हो जाने के वजह से वो काम करना बंद कर देता है बिल्कुल। तो दोस्तों यदि आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम है वॉल्यूम बटन के रिगार्डिंग पे तो आप इसी वीडियो को जो है शुरू से अंत तक यहाँ पे जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आपको हर एक सॉल्यूशन पॉसिबल सॉल्यूशन मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है। आप क्या कर सकते हैं और आप यहाँ पर दोस्तों क्या करने से बेहतर होगा सॉल्यूशन। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को दबा दीजिएगा, और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए वीडियो को हम बिना देर किए हुए यहाँ पर शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों यदि आपका जो वॉल्यूम बटन है वो बिल्कुल काम करना बंद कर दिया है, ठीक है, यदि आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, ठीक है। तो आपको मैं सबसे पहले बता देता हूँ, आप सेटिंग पर जाके भी वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर जाके दोस्तों सॉल्यूशन कर लीजिएगा, ठीक है। आप यहाँ पर दोस्तों वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। आप जाइए साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन पे, यहाँ पर जाके दोस्तों आप देख सकते हैं, आप यहाँ से पूरा साउंड यहाँ पे कम्प्लीटली कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपका वॉल्यूम बटन काम करना बंद कर दिया तो आप ये कर सकते हैं। यदि यहाँ से भी दोस्तों आपका वॉल्यूम कंट्रोल नहीं हो रहा है, ठीक है, मान लीजिए यदि आपका वॉल्यूम यहाँ से भी कंट्रोल नहीं हो रहा है तो फिर दोस्तों आपको क्या करना है, आप सिंपली जाइए प्ले स्टोर पे, ठीक है। प्ले स्टोर में जाके दोस्तों आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं वॉल्यूम कंट्रोल। तो आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के मदद से दोस्तों आपका जो यहाँ पर वॉल्यूम बटन काम नहीं करते तो वो दोस्तों यहाँ पर आप डाउनलोड करके भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि दोस्तों यह वाला वॉल्यूम कंट्रोल आप देख सकते हैं, तो आप इसको दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। इंस्टॉल कीजिए और आप दोस्तों आप यहाँ से पूरा कम्प्लीटली वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि दोस्तों आपका पहला था, आप इस तरह से यहाँ से इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आप पूरा वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है, इस थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के मदद से। तो दोस्तों यदि आपका यहाँ पर जो है वॉल्यूम कंट्रोल काम नहीं करते, आपका वॉल्यूम बटन काम नहीं करते, तो आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के मदद से भी वॉल्यूम को कम्प्लीटली कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आजकल जो है प्ले स्टोर में प्ले स्टोर पर दोस्तों काफ़ी सारा आपको एप्लीकेशंस मिल जाता है, ठीक है, जो कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस। यदि आपका वॉल्यूम बटन काम नहीं करते तो आप जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं वॉल्यूम कंट्रोल, तो आप वहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों मान लीजिए वो वॉल्यूम कंट्रोल जो कि आपने यहाँ पर डाउनलोड कर लिया, फिर भी दोस्तों वो भी आपका जो वॉल्यूम है उससे भी कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है। मान लीजिए उससे भी कंट्रोल नहीं होता है, और यहाँ पर आपको क्या प्रॉब्लम हो चुका है। तो यदि आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो फिर दोस्तों आपको क्या करना चाहिए, आपको सिंपली टेक्नीशियन के पास जाके अपना वॉल्यूम को पूरा रिपेयर कर लेना होगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपका टच का प्रॉब्लम हो सकता है या फिर आपका वॉल्यूम पे पूरा यहाँ पर प्रॉब्लम आ चुका है, ठीक है, वॉल्यूम की पर। तो आपको सिंपली जाके वॉल्यूम बटन चेंज कर लेना होगा यदि वॉल्यूम बटन पे से प्रॉब्लम है, या तो फिर दोस्तों यदि टच में से प्रॉब्लम है तो आपको टच बदल लेना होगा, ठीक है। तो उसके बाद जाके दोस्तों आपका यहाँ पर वॉल्यूम का जो भी प्रॉब्लम है वो आप खुद से फिक्स कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों, ठीक है। आप टेक्नीशियन के पास जाइए, उसके पास जाके दोस्तों यदि आपका हार्डवेयर में इश्यू है तो वो आपको फिक्स करके देगा। तो उसके बाद जाके दोस्तों आपका वॉल्यूम का प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो आप सॉल्यूशन को ट्राई कीजिए, सॉल्यूशन से फिक्स नहीं होता है तो फिर दोस्तों आप मेरा जो टिप्स है उसको फॉलो कीजिए, ठीक है। तो उसके बाद ही जाके दोस्तों वॉल्यूम का प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.